जय हिंद भाई लोग, इस वीडियो में देखेंगे Madras Regiment Center या MEG Center में इंडियन आर्मी रिलेशन भर्ती, डबल AD Center की इंडियन आर्मी रिलेशन भर्ती जो आपका होने वाला है आपका फरवरी महीना में, तो उसमें आपको कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, डॉक्यूमेंट्स का ए टू जेड डिटेल बताएंगे स्टेप बाय स्टेप। चाहे वो आपका डबल AD Center में भर्ती आपका शुरू होने वाला है, जान रहे हैं कि आपका दस फरवरी या ग्यारह फरवरी से ऐसे ही आपका भर्ती शुरू होने वाला है, और आपका MEG Center में तेईस फरवरी से आपका भर्ती शुरू होने वाला है, और Madras Regiment Center की भी इंडियन आर्मी रिलेशन और स्पोर्टमैन की भर्ती शुरू होने वाला है। तो भाई इंडियन आर्मी रिलेशन और स्पोर्टमैन की भर्ती में कौन कौन सी आपको डॉक्यूमेंट्स लगेगी, अगर ये तीन आपका जो सेंटर बताया ये तीनों स्टेट की भर्ती में आप जाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए मस्ट है, लास्ट तक वॉचिंग करना, क्योंकि जब तक आप डॉक्यूमेंट्स का डिटेल नहीं देखेंगे तब तक आपको कैसे समझ में आएगा कौन सा डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, क्योंकि एक डॉक्यूमेंट्स आप नहीं लेकर जाते हैं ना तो उसके बाद आपको रिजेक्ट का सामना करना पड़ जाता है। रनिंग इतना मेहनत से करते हैं, बीम मारते हैं और एक डॉक्यूमेंट्स नहीं लेके जाते हैं तो क्या होता है वहां पर आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो ऐसा ना हो, आपको ए टू जेड डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, तो कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है मेरे वीडियो पे आपको कंटिन्यू बने रहना होगा, पूरा स्टेप बाय स्टेप डिटेल के साथ बताएंगे। ऑलरेडी पहले मैं यहाँ पे नोट कर लिया हूं और इसे देखने की भी आवश्यकता पड़ सकती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि आपका जो पहला सर्टिफिकेट होना चाहिए वो आपका रिलेशनशिप सर्टिफिकेट होना चाहिए। रिलेशन की भर्ती में जाना है तो जाहिर सी बात है रिलेशनशिप का ही सर्टिफिकेट होना चाहिए। दूसरा आपका स्पोर्ट का सर्टिफिकेट होना चाहिए, स्पोर्ट वाले में अगर आप जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको बता दूं कि ऑल एजुकेशनल सर्टिफिकेट और मार्कशीट होना चाहिए। जितना भी आप पढ़ाई किए हैं वो सभी का सर्टिफिकेट और ओरिजिनल मार्कशीट लेकर जाना आवश्यक होगा, चाहे दसवीं या बारहवीं जितना भी आप पढ़ाई किए, अदर भी क्वालिफिकेशन है उसका भी, टेक्निकल भी जो क्वालिफिकेशन किए उसका सभी का सर्टिफिकेट ओरिजिनल लेकर जाना आवश्यक आवश्यक होगा, ठीक है। दूसरा मैं आपको बता दूं डोमिसाइल, नेटिविटी या रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी होना आवश्यक है। नेक्स्ट है आपका अनमैरिड सर्टिफिकेट, जिसे अविवाहित प्रमाण पत्र बोला जाता है। भाई जितना भी हम आपको डॉक्यूमेंट्स बता रहा हूं वो सभी डॉक्यूमेंट्स आप एक एक करके नोट करते जाए, ताकि एक डॉक्यूमेंट्स को भी आपको छोड़ना नहीं, सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। अनमैरिड सर्टिफिकेट, अविवाहित प्रमाण पत्र भी आपको बनवा कर लेकर जाना है। नेक्स्ट मैं आपको बता दूं कास्ट सर्टिफिकेट, जिसे जाति प्रमाण पत्र बोला जाता है, इसे भी आपको लेकर जाना है। और नेक्स्ट मैं आपको बता दूं कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट, इसे हिंदी में बोला जाता है चरित्र प्रमाण पत्र। आपका चरित्र कैसा है, तो चरित्र प्रमाण पत्र आपका तीन तरह से बनता है। पहला आपको पुलिस वेरिफिकेशन, दूसरा आपके गांव के सरपंच महोदय से बनवाया जाता है, और तीसरा आपका एसपी सॉरी स्कूल से बनाया जाता है। ये आपका तीन तरह का होता है करेक्टर सर्टिफिकेट, जो आपको तीनों करेक्टर सर्टिफिकेट आपको बनवा के लेके जाना है। और याद रहे कि करेक्टर सर्टिफिकेट का वैलिडिटी होता है वो केवल छः महीना का होता है, तो छः महीने के अंदर आपका करेक्टर सर्टिफिकेट का आ, मतलब इसके अंडर आपका होना चाहिए वैल्यू, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको बता दूं कि फैमिली फोटोग्राफ्स डिटेल, मतलब कि आप इंडियन आर्मी की रैली में जा रहे हैं, रिलेशन वाले में आप भर्ती में जा रहे हैं, तो उसमें आपके पिताजी हैं या भाई इंडियन आर्मी में है, तो कैसे वहां पे लोग समझेंगे कि आपके भाई या आपके पिताजी इंडियन आर्मी में सर्विस कर रहे हैं। तो उन लोगों के लिए, उसके लिए क्या होता है, एक प्रूफ होता है जो पिताजी के साथ और आपके साथ जो फैमिली है आपको भी साथ में फोटो में होना जरूरी है, वही वाला आपको फोटो होना चाहिए। इसीलिए यहाँ पे लिखा जा रहा है फैमिली फोटोग्राफ्स डिटेल, मतलब फैमिली का फोटोग्राफ भी लेकर जाना होगा। नेक्स्ट मैं आपको बता दूं कोविड नाइन्टीन फ्री जो आपका सर्टिफिकेट होता है, तो भाई कोविड नाइन्टीन का सर्टिफिकेट जो आपका होना चाहिए वो 42 आवर्स के अंडर होना चाहिए। जिस दिन आप भर्ती में जाएंगे, जिस दिन आपका एंट्री होने वाला, उस दिन के हिसाब से आपका 48 घंटे के अंदर आपका भीतर होना चाहिए, इसका आरटीपीसीआर नेगेटिव सर्टिफिकेट का रिपोर्ट होना चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप वैक्सीन भी लगवाए हैं तो आपको वैक्सीन का भी सर्टिफिकेट लेकर जाना है। ये नहीं कि हम कोविड नाइन्टीन वाला ले, ले लिए रिपोर्ट का, उसके बाद हम वैक्सीन, जो भी है आपको ए टू जेड डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको बता दूं no risk certificate, no risk certificate भी लेकर जाना होगा। और उसके बाद आपका आईडी प्रूफ, तो आईडी प्रूफ में आपका हो गया आधार कार्ड, पैन कार्ड और पासबुक, ये सभी लेके जाना है डॉक्यूमेंट। उसके बाद आपका हो गया वेरिएशन एफिडेविट, जिसमें आपका नेम होना चाहिए, एज होना चाहिए, एड्रेस का डिटेल होना चाहिए, ठीक है, एफिडेविट भी लेके जाना होगा। और थर्टी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स होना आवश्यक है, जिसमें आपका फोटो होना चाहिए, नेचुरल होना चाहिए, अधिक उसमें एडिट नहीं होना चाहिए, जैसा आपका फेस है जो भी है, आई आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, वैसे ही आपका इमेज होना चाहिए, फोटोग्राफ्स होना चाहिए, पासपोर्ट साइज कम से कम तीस होना चाहिए, ठीक है। तो ये जितना भी मैं आपको डॉक्यूमेंट्स बताया है, ये आपका रिलेशन भर्ती और आपका स्पोर्टमैन के भर्ती जो आपका शुरू होने वाला है, आपका MEG Center में, Madras Regiment Center में, आपका डबल AD Center में, जो भी आपका रिलेशन के भर्ती और स्पोर्टमैन का होने वाला है सेंटर में, तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स सभी सेंटर में यही वाला आपका सिम लगेगा, ठीक है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना जरूरी होगा। और जो भी मैं आपको डॉक्यूमेंट्स का डिटेल बताया ना, वो सभी डॉक्यूमेंट्स का आपको दो दो जीरोक्स करवा लेना है और सभी डॉक्यूमेंट्स का ओरिजिनल लेकर जाना है, जीरोक्स और ओरिजिनल। और ये काम घर ही से करवा लेना है, क्योंकि वहां पे जाने के बाद बहुत ही दिक्कत होना पड़ता है। शायद जिस सेंटर में आप जा रहे हैं तो वहां पे आ, मतलब ये फोटोकॉपी करवाने का मशीन ना हो, नहीं मिलता है, ऐसा होता है। मैं बहुत जगह भर्ती में गया तो ऐसा हुआ भी है। तो इसीलिए आपको ऑलरेडी पहले घर ही से ये जेरोक्स करवा के लेकर जाना और सभी आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना। I hope आप सभी लोग भर्ती में जाएंगे तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे। फिर हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे ऐसी ही लेटेस्ट जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।